लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें करें अल्ट्रा चनल्स कर दो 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 कर और जब दोएगा को कि और नहाँutan और जब खूँ़ा कि और दोए winter और खुबास पर जबे मुच़ा और खुबास पर जबु़ास खुबास पर बहाँ़ास एक कि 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 भूगाक टूएज़ास ओूए़ास पर उना हाश़ास सुना तुने, अगर तुने मेरा कहना नहीं माना, तो आज के बाद यह आवाज तु कभी नहीं सुनेगा नहीं नहीं, ऐसा मत करो, मैं तुम्हारी हर मांग पूरी करूँगा तो फिर आप से ठीक एक घंटे के बाद, एक करोड रुपया लेकर नारिमन पॉइंट के टेड एंड पर आ जाओ क्या तुम मेरे बच्चे को भी वहां लेकर आओगे? सवाल नहीं, सवाल नहीं, पैसा मिलते ही तुम्हारा बच्चा तुम्हारे पास पहुचा दिया जाएगा हाँ, अगर चाला की करने की कोशिश की न, तो जानते हो क्या होगा? मुझे छोटे छोटे बच्चों के छोटे छोटे टुकड़े करने में बहुत मसा आता है नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे मैं पैसा लेकर आरो मैं पैसा क्या माग रहा था वो उसे हमारी सारी जायता देतो लेकिन मेरे मुन्य को ले आओ, मेरे मुन्य को ले आओ घबराओ मत, मैं पैसा लेकर जा रहो, मैं मुन्य को लेकर ही आओंगा तुम लोग, नारिमन पॉइंट के डेड एंड पर पहुंचो वहाँ पर मखीजा से एक करोड रुपया वसूल करेना हाँ सुनो, सुनो तुम चारों तरफ से घर चुके हो अपने आपको और बच्चे को कानूं के हवाले कर दो वरना मजबूरन हमें गोली चलानी पड़ेगी अफजर, अरे फारी चुरू करो एाँ वरे लिए एाँ ऑाँ अवाँ अप्च लाँ वर्फ़ेगी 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 आजजए पास आज़ है जान। आजजव द तक एहाँ आजज़ मुझए और रह Bangladesh कि अज़खब आजब आज़ आजव आज़ करी दो हाँ ... हाँ ... पाँ ... अाँ ... यूर उनर, मुल्सिम राजी फटनागर एक बदनाम की ड्नेपर है जिस पर देश के कई राज्यों में बच्चे अपहरन करने का मुकदमा चल रहा है ये मुल्सिम इतना शातिर और चालाख है कि अपने पीछे गुनाओं का कोई भी सुबूत नहीं छोड़ता I object your honor, Mr. Public Prosecutor एक मनगान कहाने सुना कर अदानात को गुमराख करने के कोशिश कर रहे है मेरे मुक्किल एक नहायती इमानदार और इजददार शेहरी है अगर ये इजददार और इमानदार है तो डिफेंस काउंसल की नजर में चोर, डाकू, खुनी, सब देउता और महात्मा कहलाएंगा और ना, यूर अनर, जब तक कोई जुर्म थाबित नहीं हो जाता मेरे मुक्किल को मुझनिम कहने का हाँ किसी को नहीं है आज तक कोई भी केस, कोई भी मुखदमा इन पर थाबित नहीं हो पाया है सो इसलिए आसे ये बेगुना हुए हाँ, इनका सिर्फ एक जुर्म है उस दिन मौकाई वारदात पे ये कंपाला हिल्स के अलागे में मौझूद थे उस अलागे में तो और भी लोग रहते है फिर पुलिस ने इनको ही क्यों पकड़ा पुलिस ने अपनी नाकामियावे को चुपाने के लिए मेरे मौकिल को महरा बनाया क्योंकि किद्नेबर्स के साथ क्रॉस फाइरी में पुलिस के हाथ और वो मासुम बच्चा मारा गया इसलिए पुलिस अपने माध्य के कालिक मेरे मौकिल के मुबे पहुता जाती है पुलिस के पास आईसन कोई सबूत नहीं हाओ आईसन कोई सबूत नहीं हाओ जो इस थाबित कर सकता है कि हमरा मौकिल उस लोना का अभरण किया है अग्वा किया है उसका किद्नेब किया आईसन कोई सबूत नहीं हाओ संदे के नहीं हैं आप I'm sorry sir I'm extremely sorry मेरे अदालत से ये कुजारिश है ये दर्खास है कि मेरे मौकिल को बेगुना थाबित करते हुए पाईज़त बरिक कर दिया जाए मेलॉर्ड काटेश से जो भी सुबत मिले हैं उनकी जाच परताल हो रही है और जब तक अदालत को पूरी रिपोर्ट नहीं मिल जाती मैं अदालत से दर्खास करूँगा कि इस खतरनाक मुझरिम को टूडिशनल का स्टडी में रखा जाए मिसर पब्ली पॉसेक्यूटर आप मेरे मना करने के बावजूद मेरे मौकिल को बार बार मुझरिम कहके पुकार रहे आप जानते हैं यह एक दिल के मरीज हैं यह हाट पेशन यह नौ मिसर राजू, आप जाए यह आप जाए माई क्लाइन हाट पेशन इस बेंस प्रशाएंगा इनके चेरे का पसीना देखिये इनके चेरे सलती उसांसे देखिये देखिये मिलाड, अगर मेरे क्लाइन को कुछ हो गया तो उसका जिमेदार यह कानून होगा यह अदारत होगी और आप होगे मिलाड, आप इसलिए मेरे आप से दरख्वास्त है कि मेरे क्लाइन को अपने खर्शे पर किसी अच्छे से हास्पिटल में इलाज कराना की इजाज़त दी जाए यह है इनकी मेडिकल रिपोर्ट कहते हैं के कानून अंधा होता है लेकिन इस अदालत का जज अंधा नहीं उसकी आँखे हैं वो देख सकता है सही और गलत की पहचान भी कर सकता है जब तक पुलीस की तेखिकात पूरी नहीं हो जाती अदालत राजू भटनागर को जूडिशल कस्टडी में रखने का हुक्म देती है मेरा नाम पद्री निराइन डागा यूही नहीं है मैंने सिर्फ जीतना सी कहा है अज तक कोई केस नहीं हा रहा और ना ही तुम पे कोई केस साबित होने दिया है और इस केस से भी मैं तुम्हें बहुत सफाई से पचा ले जाओंगा दो चार पेशी दो चार सुनवाई मामला फिरिश लेकिन ये जज थोड़ा टेड़ा लगता है उसकी फिक्र तुम मत करो डागा ने अच्छे अच्छे टेड़ों को सीधा कर दिया है फिर ये जज चीज क्या है मुना डार्लिंग क्यूटी पाई स्वीट हाफ्ट ताइम तु गेट अप I see मुना डार्लिंग देखो कौन आया है तुम्हें जगाने के विए मौना डार्लिंग बाहर तो आप एक बड़ी शेर नी बनी फिरती है और यहां एक छोटे से मामूली कॉक्रोज से डर गई कॉक्रोज शेर से कहीं ज्यादा खतरनाख होता है डादी चलिए कम से कम कोई तो ऐसी खतरनाफ चीज है जिससे हमारी बेटी डरती है वर्न आपके डर से तो हमारे सारे नौकर भीगी बिल्ली बने हुए है क्यों नहीं आफ्टर आल मैं एक जज की बेटी हूँ यूनो डैड़ी इन सबको कंट्रोल में रखना पड़ता है कंट्रोल में तो रखना पड़ता है मगर फिलहार आप कंट्रोल में आ जाईए क्यूंकि आपके कॉलिट के जाने का वक्त हो गया आफ शायए 61 62 उपस्थित हो श्रीमान धन्यवाद बालकों और बालिकाओं प्रेम इस संसार की परम शक्ति है अजन्ता और अलोरा की गुफाओं से लेकर जमना किनारे निर्मित ताजमहल प्रेम के रंगों की विभिन्य व्याख्या करते हैं इसी तरह की एक अदभूत प्रेम कता है शकुंतला और दुशियंत की इस कता की एक खास विशेष्ता जय मधुबाला जय मधुबाला अरी ओ मधुबाला सु कहणवारो काई समझ परेशक है बाबाजी जो निक्रा अभी अभी डंड़ चालू किया है उदर उदर का बाट में करने89 क्या बाबाजी हमेशा पैसे की बात कर ते रहते ओ हम तो तुम्हेब बहुत इंप्झन्ट खबर सुनाने आयते कौनसा इंप्झन्ट खबर है हा मबाजी आपने आज का फिल्म जगत पढ़ा है फिल्म जगत बाबा जी उसमें लिखा है कि स्वर्गिय मदुबाला जी की हात्मा मादुरी दिख्षित के अंदर आ गई है बाबा जी तब ही तो वो इतनी अच्छी आक्टिंग करने लगी है मदुबाला के नाखुन के बराबर वो छोकरी अक्टिंग कर लेगा तो अक्षा दुनिया के अंदर उसका नाम हो जाएगा लेकिन बाबा जी कहा मादुरी दिख्षित और कहा मदुबाला बाबा जी अगर मदुबाला जिन्दा होती तो आप क्या करते है दिख दिख रहा मेरे को उसका याद तिला करो तकलिफ मत देहा मदुबाला जिन्दा होती तो उसके पार्क के अंदर में जान देकर सहीडों में अपना नाम लिख्वा लेता है लेडी गरा उसके आट के अंदर नो समों से खाओ थोड़ा थोड़ा करके अरे, अरे, क्या घटा है ये लोग मेरे को इमोशनली ब्लेकमेल करके गफा गफ कोल्डिंग पीता है हाँ तो गल्स, आज की नाश्टे का इंतिजम तो महदुबाला ने कर दिया अभी आगे के लिए चलो अपना अपना पॉकेट खर्स निकालो ये लो मैं बाबाजी से जाकर और खाना ले आती हूँ अभी ओ गाड ये मोटी इतना खाती है फिर भी इसका पेट नहीं भरता आइनो स्टुपड केंकी मौनिका, तुझे पता है सलमा के अबू बहुत बड़े हकीम है इसने उसको कोई चूरन लाके दिया है कह रही थी उसको खाने से लोहा भी हजम हो जाता है मेरे अबू जान तो ऐसी ऐसी अभूखी दवाईया बनाते हैं बस बस सलमा बस बस अपने अबू की पब्लिसिटी बंद कर बाबाजी मैं तुझे नहीं छोड़ोंगी छोड़े तो देख लेना अरे शाला इतना टिंगू होके इसके साथ काई कुपंगा ले लिया मीलू क्या होआ ये क्या है इसका भूता ने मेरे सारे खाने का सत्य अरश कर लिया देखे जी मेरे नाम कभूतर नहीं है मुझे ध़प्ता माला और मेरे बक्षेस सेरे पर हज़ा दकाने की काशिश की देखे जी तो मेरे कोई का सुने जी मैं तो सिद्धे शिदे जा रहाता बीच में आकर ये टकरा गई एक तो नुक्सान करते हो उपसे भैस करते हो, ये सब नुक्सान तुम्हे अपनी पकर से भरना पड़ेगा देखे जी ये तो सरह सर्बेंस अपया जी एक नहीं हत्तर लड़की को छर्थी बाप लुक शरम नहीं आती है ये शरम नहीं आती है जी एक तो चोरी उपस है सीना जोरी चलो इस की तलाशी लो देखे जी मिरे बात तो सुनेजी मैने कोई गलती नहीं की, मेरे बात तो सुनीए, मिरे पैसे इसके पास 140 रुपे हैं हां और हमारा खाना 1.500 रुपे कर था ठीक है, इस पर फॉर्मूला 99 इस्तमाल किया जाए देखे जी, यह 99 फॉर्मूला क्या होता है जी? अब भीवत आते हैं चलो देखे जी, आप लोग मेरे साथ क्या करते है आप चल जाएगा जाए नंदर अरे आप लोग के भाइब अप लेगे जी अरे चल अप क्या करें जी, मन टॉयलेट के अंडर लेके गया सत्या नियास, मरी जैसे पहलो ए कपुतर तेड़ सो रुपे दे जाना और कपड़े ले जाना अच्छा जी, तेड़ सो रुपे लेकर आउंगा जी आज फगलडी की लड़कियों के इतनी हिम्मत हो गई कि हमारे साइंस फगलडी की लड़के के साथ ऐसे भी हो करें ये तो सरा सर जाती है मिल्कुल ठीक किराया आजय तुम अगर इनका जवाब नहीं दिया गया तो इनकी दादगरी ऐसे बढ़ती जाएगी मजा तो चकाना ही पड़ेगा लेकिन यारो ये तो बता उसके आगे करना क्या चाहिए ठीक है यार विकास को आने दो इन लड़कियों की इट का जाब था हम पत्थर से देगे ये लड़की बड़ी सर फेरे ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के है चलती हुई फुल जड़ी सब को जलाएगी देखो देखो पूरे मबादी है होटो पे होटो पे इसके काली है दिल की ये दिल की थोड़ी सी काली है मोनिका ये लड़की बड़ी सर फेरे रहना यारो समल के है चलती हुई फुल जड़ी सब को जलाएगी तेखो देखो पूरी मवाली है होटों पे होटों पे इसके काली है दिल की से दिल की थोड़ी से काली है मोनिका यू स्टुपिड मुझसे अगर तकराओगे तू उटोगे बिखर जाओगे तितली नहीं बिजली हुँ मैं छोना नहीं मर जाओगे तू जो है चन्चल खटा हम भी तो है तुफा देखो देखो पूरी मवाली है होटों पे होटों पे इसके काली है दिल की थोड़ी से काली है मोनिका आई, ख्रेजी आई, ख्रेजी आई, ख्रेजी आई, ख्रेजी तीखे नयन शोला बदन भड़के हुई ये जवाने तुझे को सबक सिख लाएंगे तू बनती है बड़ी सयानी तू है कली अदिखिली हम है आशिक जवा देखो देखो पूरी मवाली है होटों पे होटों पे इसके काली है दिल की ये दिल की थोड़ी से काली है मोनिका ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समभलके ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समभलके है जलती होई फुल जड़ी सबको जलाएंगे ये देखो देखो पूरी मवाली है होटों पे होटों पे इसके काली है दिल की ये दिल की थोड़ी से काली है होटों पे होटों पे इसके काली है स्टुपर! स्चुपर भुट! सुपर ... हस्पार! अभी हस्तू, अभी बताते हूं तुझे उल्लो के पठे, ये ले यू लंगूर, लोफर, यू स्टुपड, यू डाड़ी, यू, येस, मी अगर आपका गुछसा अभी तक थंडा नहीं हुआ, तो इस घर में बहुत सारी प्रेटे हैं तोड़ने के लिए आप कहें तो पेश करूँ, अओ डाड़ी, भई आखिर बात क्या है, हमें भी तुबताईए, इस घर को कोड़े अदान आप क्यों बना रही है, मैं नहीं बताऊंगी, ये मिया परसनल मैटर है, अच्छा-च्छा, मतलब ये कि आज कॉलेज में एक बहुत बड़ी फाइट क्या हुआ, देटी, ये खाने के नहीं, दिखाने के है, ये नकली है, असली नहीं, अब बताऊ क्या हुआ ओ डाड़ी, मैं क्या करूँ, गुस्वा मेरे साथ साथ कॉले से घर तक चलाया तो इसमें मेरा क्या गुजूर ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आपके गुसे को ठंडा करना हम जानते हैं नहीं डाड़ी, ये गुसा यू ठंडा नहीं होगा, ये तो तभी ठंडा होगा, जब उसकी भी वही हालत होगी, जो उसने मेरी की थी अरे, पचुसे के फ्रेकों, जोरणाँ के लड़े की वहां हरा भी ध elder Одfall अज़्यमत में के अने मोमली कमसा पादा गुसां बा쟁ा ही डार मेंक्तलि है मैं तुम सब की खालु खेड़दूगा सरांबें ग्रॉट्र कि कि खालु ओेड़दूड़ूंगड़ मैं ग्लाट कारआएघ। कर दो कर दो दो कर दो कर दो आई सेट स्टब इट यह बड़ अफसोस की बात है कि तुम लोग ने पढ़ने लिखने के बजाए मारपीट और डादा गिरी करना शुरू कर दी है फेल जो हो गया सो हो गया अब सब कुछ भूल जाओ और एक डूसरे के गले लग जाओ चलो प्रिंसिबल ने तुम्हें माफ कर दिया तो क्या हुआ ये मत समझना कि मैंने भी तुम्हें माफ कर दिया ये कहानी तुमने शुरू की थी लेकिन इसे खत्म मैं करूगी यू अंदर्स्टेंड हाँ तो सलमा क्या रिपोर्ट है इस फाइल में विकास की पूरी जन्मकुंडली बंद है इसे बावाजे बुलंद पड़ा जाए येस यू ओनर हम विकास वर्मा वल्द अविनाश वर्मा इसका विनाश तो मैं करूँगी फर्स्ट यह में पूरी उनिवर्स्टी में फर्स्ट गूड सेकंड यह में 80 पसंट टॉप मार्क्स वेरी गूड म्यूजिक और स्पोर्स का शौकीन भी है नाइस पिछले दो सालों से बॉम्बे पूना रेस में चैंपियोंशिप भी मेर रही है होल इट, होल इट बॉम्बे पूना मोटर साइकल रेस यह तो दो दिन बाद ही होने वाली है हाँ येस मेलोड हम् मिस्टर विकास वर्मा की चुर्म का फैसला हमारी आदालत बंबे पूना रेस में करेगी बंबेरी बंबेग्न देखा मुझसे टकराने का अंजाम क्या होता है अभी बच्चु जिन्दगी भर मुझसे पंगा नहीं लेगा क्या नहीं लेगा पंगा क्या लेगा लेखा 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 ले काँ अए आएाा! जाए! झाँ! चक, घक, आए! आह! आck!! रखग! आह! झा एadamenteरे ci tutti! सबतू! जोगे एहुँँ खूए एँ! को ग ओी अःखते हैं अवाट बाल नदानी अःगा! पाल नचले को! चान! एचलोने! आज की इस हरकत के लिए I'm really very sorry, please मुझे मुझे माफ कर दो विकास राजु भाई आपके साथियों ने बहुत बश्पना दिखाया वो जैस की बेटी वो किड्नेप करना चाह रहे थे वो तो अच्छा हुआ कि पुलिश को मालूम नहीं पड़ा वरना आप एक और किस बन जाता अब यह होना था वो तो हो गया वकील साहब अब आप यह बताएं कि आपने जेलर पेरुमल से बात की है हाँ मैंने जेलर पेरुमल से बात की उनका कहना है कि बैठिये बैठिये sorry मैं जरा राउंड पर चला गया था कहिए कैसे आना हुआ राजु भाई मिस्सर पेरुमल आपको इस जेल में वह सा फैसिलिटीज देंगे जो के एक फाइस्टार होटल मिलती है फाइस्टार के क्या साहब हम तो आपको टैनिस्टार की फैसिलिटीज देंगे लेकिन सिर्फ जेल के अंदर समझा फिर भी हम आपकी मदद के शुकर गुजार होंगे ओकिन साहब पांच नक रुपया थैंके सर एनी टाइम एए सलाम साब क्या नाम है तुमारा? पपपु सिंग ठीके बार जाओ जे तो खबर सच निकली टेल को आयाशी का अड़ा बना रखा है क्या बात है टीवी, वी सी आर, विस्की, इंपोर्टेट सिगरेट्स तो तुम हो राजू फटनागर जे बच्चों को किड्नेप कने वाले करप्ट आफिसर्स को रिश्वत देकर जेल के कमरों में फाइस्टार होटल का कमरा बना कर रहने वाले हाँ जी मैं उन तमाम करप्ट आफिसरों को आज के आज सस्पेंड करा दूँगा तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे वैसे भी राजू भटनागर को परदियां खरीदने का बहुत शौक है तुम सेंटर के आदमी को रिश्वत देना चाहते हो यह स्पेशल चेकिंग है समझाए मिस्टर राजू भटनागर तुम्हें पता नहीं है कि सरकारी ऑफिसर के साथ बत्तमीजी करने का क्या अंजाम उसकता है अब तुम्हें जिंदगी भर जमानत नहीं मिलेगी सर इसे तो सीधा अंडा सेल में डालवा दीजी इसको पता नहीं हमारा पावर क्या है पहले उस जेलर से निपट लेते हैं फिर इसको बताते हैं पहले जामान अठाओ सब लेके चलो यहां से अरे अप क्या आप बात कर रहे हो तुम मेरे जेल के अंदर तीन आफिसर आए और मुझे खबर तक ना हो उन तीनों की वर्दियों को देखकर तो ऐसा लगता था पेरुमल साहब कि वो जरूर किसी बड़े रैंक के ऑफिसर है और किसी स्पेशल राउंड के लिए आए कोई राउंड वान पर नहीं आया था मेरा दावा है कि वो सारा सामान इसी जेल में मौझूद है तुम उन लोगों को पहचान तो लोगे ना Of course ठीक है मैं तुम्हें जेल में राउन पर लेकर चलता हूं देखते हैं चलो मेरे साथ ठीक से काम करो जान से देखो इन में से तो कोई नहीं है न? अहां चलो पीकर विस्की राजू की पीके शिगरेट फारण की आगई मुझीबत हम सब की तुम तीनों चिंदी चोर अपने अपको समझते क्या हो मैं तुम तीनों को अंदा सेहल में बंद करा दूँगा अहां यह हूल जपाट किसको दे रहे लो चिंदी चोर किसको बोल रहे लो हम चिंदी चोर है तो तुम कफन चोर है अहां अगर तुमारी नारकटों का पता उपर वाले साप को चल गया न मैं वीजियार पे जब तक फूल नाइट पिक्चर नहीं देखलू मेरे को तो नीन नहीं आती है और अब उनका क्या है साप जब तक आप उनके गले के गटर में दोचार घूट नहीं जाते न आप उनके दिमाग की गंटिज नहीं बश्टिया और अपना तो बीडी से भी काम चल जाता है लेकिन जब इंपोर्टेट सीगर्ड देख लेता हो ना तो दिल में चलना शुरू हो जाता है इसलिए मैंने क्या सुचा कि हम सब जेल में तो हैं मैं तुम लोगों को लास्ट वार्णिंग दे रहा हूँ अगर आइंद ऐसा कुछ हुआ न एक मिनिट जेलर साब आप ज़रा शान्त हो जाएए यह हमारे आपस का मामला है आपस महीन इप्टा लेंगे क्या खैल है बिलकुल ठीक खैल है सुना था हर सेर पर सवा सेर होता है और हर चोर पर मोर होता है आज यह बात साबित कर दी तुम लोगों रजबाई क्या है यहड़े का निशाना बेवड़े की ताकत और यह खोबड़ी की खोबड़ी का चमतकार यह अगर तीनों एक जगा मिल जायना तो रहा चलते आदमी की आँख से सुर्मा चुरा ले और उसको पता नहीं चले तो आप पूछेंगे पकड़े कैसे गए तू पता बे जेल में थे इसलिए पकड़े गए बाहर होते ना तो ढूंडते रह जाते हाँ लेकिन स्कीम बहुत बढ़िया बनाई थी तुम लोगों ने चक्कर में आगया मैं भी अरे अपने खोपड़ी का दिमाग खूब चलता है लेकिन क्या है कभी इसका पासा कभी ठीक नहीं बैटा एक बात बात पूछो पूछो सुनना है कि तुम छोटे छोटे बच्चों को किनाप करके बहुत माल कमा लेते हो माल तो सभी कमा लेते हैं पर तुम नहीं समझभाओगे इसकी समझदानी वो थोड़ी कमजोर है यूपर का जो माला है न यह खाली है खाली जगाओं को भरना मुझे अच्छी तरह से आता है मुझे दोस्ती करोगे? मिश्की पिलाओगे? टेली वो दोस्ती हो ली ठै ठै राकीले कहां पी रहा गिलास में डाल ओ क्वाली साला इसको भी दे अहाँ चेर्स बताओ यार चेर्स क्या विकास तर्मा का घर यही है हां लेकिन ये फूल किसने मेंजे आप उन तो बड़ा लेखा नहीं है साप यहां पे लेखा है खुदी देख लीजिए विकास विकास यहां पाँवल हुई हो क्या किर जाती तो किर जाती तो तुम हो ना समालने वाले मैं तुम्हे अच्छी तरह पैचान गया हूँ तुम्हारी कोई भी चाल अब मुझ पर काम्याब नहीं होने वाली समझी विकास विकास सुना तो कितना भाव खाता है ठीप पर मैं भी छोड़ूंगी नहीं विकास विकास ला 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 हाई विकास मरी बहर तो सुनो क्यों सतहर्यों इस सरह से बोलो ना बोलो ना तुमने मज़े माफ़ कल दिया डेखो तुम्हे बोलना ही होगा तुम्हारी खामो वो लोला होगा, मैं तुमारा जवाब सुनना चाहती हूँ, विकास! विकास बुलाओ! Sorry! Hey, मारिकाओ, baby! Come on, enjoy the water! I hate you! I love you! ये कैसी दिवानगी है? क्यों इस तरह उसके पीछे भाग रही है? पागल हो गई है क्या? हाँ, हाँ, मैं पागल हो गई हूँ! विकास के प्यार ने मुझे पागल कर दिया है! तो तो जानती है न, सल्मा, कि मैंने आज तक जो चाहा, वो हासिल किया! और मैं विकास के प्यार को भी हासिल करके रहूंगी! लेकिन इस तरह उसके पीछे भागने से, वो तुझे मिल तो नहीं जाएगा न? देख, वो तुझे जान पूच के सता रहा है? वो जान पूच के मुझे सता रहा है! मैं जानती हूँ! अंदर यांदर वो भी मुझे प्यार करता है! देख, अब ये सच है या जूट? इसका पता लगाने के लिए, तुझे उसके दिल में जाकना पड़ेगा! But how is that possible? किसी के दिल में क्या है? हम कैसे जान सकते हैं? जानना चाती है, मेरे अब्बुने एक ऐसी गोली बनाई है, जिसको खाते ही इंसान सच बोलने लगता है! क्या? तु सच बोल रही है न? हाथ कंगन को आरसी क्या? ये ले, आजमा के देख ले! लेकिन इसको आजमा है किस पे? देख, देख, नीलूफर आरही है! आज इस मोटी को हलाल करते है चल हाई पानिका, हाई सल्मा हाई देखो न, कितनी गर्मी है अच्छा है न, तेरे सारी चर्बी पिखल जाएगी क्या? तु छोड़ न, इसे तो मजाग करने की आदत है चुपशाश्मू ले, तु कोल्ड रिंग पे थैंक्यू पीपी तुम भी पियो न, तू भी न कुछ हुआ क्यों, क्या होने वाला था? नहीं, नहीं, कुछ नहीं हम लोग तो यह डिसकास कर रहे थे के जवानी की दिनों में सब के दिल में कुछ-कुछ होता है तेरे दिल में अभी तक कुछ नहीं हुआ हाय, जब से मेरा सपनों का प्रिंस चामिंग मेरी जिंदगी में आया है मेरे रातों की नींद और दिन का चैन दोनों गायब हो गए है उसका दुबला पतला कथ मेरी आँखों के सामने पूरा दिन लहराता रहता है लेकिन वह है कान? मेरी सपनों का राजा है चारली क्या? तुमने विकास की कोल्डरिंग में दवा मिला दी है न? सिरफ विकास के कोल्डरिंग में नहीं तुम्हारी सहली के कोल्डरिंग में मिला दी है हाँ यह कैसा नशा नशा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवा है सासों में बस जा तू मेरी दिल में उठा तुपा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवा है सासों में बस जा तू मेरी दिल में उठा तुपा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवा है यह कैसा यह कैसा चर टू मेरी ऐसे न देखो मुझे को पिया घबरा रहा है मेरा जिया तुमसे ये दिल कह रहा है ओ छोड़ो सनम ये शर्मो हया ये प्याद है न कोई नया सदियों का ये सिलसिला है आलम है ये देखोदी का दिल मेरे बस में कहा है ये कैसा नशा नशा है ये धरकन मेरी जवाँ है ये कैसा नशा नशा है ये कैसा नशा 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 है ये उल्ते वाटो ए 17 strains continue ये सिलसरा नशा नशा है लगना मेरे बसे दोड़के मेरे आगल ये कूले बसेट मेरे नशा है ऐसे न लो तू अंगडाईया बढ़ने लगी है बेताबिया मौसम भी है आशिकाना हो ये रात और ये तनहाईया दसने लगी है पुरवाईया मुश्किल है अब दूर जाना मैना भी तुमसे कहो ता हो तुम समझना किहा है ये कैसा नशा नशा है ये धड़कर मेरी जवाँ है सांसों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तुपा है हुआ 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 ह पजंगी गाका आप हात मत लगाए चाहिए आप किचन में जाए जैसी तो हार मर जी है मुना बेबी ये सब क्या हो रहा है डैडी मैं खाना बनाना सीख रही हूँ और आज के बाद आपको सिर्फ मेरे हाथ का खाना खाना पड़ेगा चलिए शुरू हो जाएए मगर सबसे पहले आप एक बात मुझे बताईए आपकी तवियत ठीक है मतलब ये किचन ये खाना ये वो क्या है कि डैडी डैडी अभी हर लड़की को एक ना एक दिन तो अपने डैडी का घर छोड़के जाना ही पड़ता है ना हाँ और अपने पती के घर जाकर उसे खाना बनाना ही पड़ता है हाँ तो मैंने सोचा क्यों ना अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दिजाए अच् जब ये कि आप ही समझती हैं कि आपकी उमर इतनी हो गई है कि ये फैसले आप खुद ही कर लिया करें। अफकोस डाड़ी, मैं कॉलिज में पढ़ती हूं और मेरी उमर 21 साल की है। मतलब कि मैं बालिक हो चुकी हूं। और इससे क्या होता है। इससे ये होता है डाड़ी कि मैंने सोच समझ के अपने पूरे होशो हवास में अपने लिए एक लड़का पसंद कर लिया है। आइसी। और मैं ये चाहती हूं कि आप उसके घर जाकर उसके मम्मी पापा से मिलकर हमारी शादी की तारिक पक्की कर दे। मतलब ये है कि आपने अपनी ही मर्जी से शादी तैक कर ली है। क्यों नहीं शादी मेरी है मेरी मर्जी से नहीं होगी तो क्या आपकी मर्जी से होगी। और डैडी मैं कह देती हूँ, अगर आपने मेरी शादी में कोई भी रुकावट डाली, तो मैं लड़के के साथ भाग जूँगी हाँ, और आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे, हाँ, ज्यादा से ज्यादा होगा क्या कि एक तो साल आप रूठिर होगे, लेकिन क्यू दफा नंबर क्या डैडी यार इस वक्त तो बिलकुल याद नहीं आ रहा मुझे, खैर कोई बात नहीं, वो तो मेरा वखील बता देगा, उस दफा की तहट आपके पूरी जाइदात का मालिक, आपका नाती ही होगा, बस बेटी, बस बस, आप वाकी एक जज की बेटी हैं, यह हम मांग गए, यह हुई ना बात, बाइद वे, लड़के का नाम क्या है, विकास वर्मा, दादी मा, अरे सर, आप और यहां, अरे, तुई नहीं जानता है, अरे दादी मा, वो मॉनिका है न, जिससे मैंने गुर्णों से बचाया था, वो मेरी बेटी है, अच्छा, जिस विकास राजी है, तो मैं इस रिष्टे को बजरंग भली का सबसे बड़ा उपकार समझूंगी, मेरे विकास के जिवन में, जितनी खुशियां आ रहे हैं, सब तुम्हारी क्रपासे हैं, उसकी खुशियों को भुरी नजर से बचा के रखना, जीवन की हर परिक्षा में उसे सफल करना, चीर्ज, थैंक गॉड हमारी ग्रूप की सभी लड़किया पास हो गए, मोना, रिजाल्ट निकल आया है, और विकास ने पूरी उनिवर्स्टी में टॉप किया है, और जानती हो, उसने आईपीएस का एक्जाम भी पास कर लिया है, याहू! जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगे, जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगे, तुम मिले तो ऐसा लगा, मिल गई दुनिया की हर खुशे, जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगे, तुम मिले तो ऐसा लगा, मिल गई दुनिया की हर खुशे, जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगे, तुम मेरे जिन्दगे, दर्द जाता नहीं चैन आता नहीं खसम से जागते हैं हम तो रात भर च्छा रहा है नशाँ आ रहा है मजाँ थड़कनी दिवानी हम भी ये बेखबर जानम मेरे हमदम मेरी जिंदगी ओ जानम मेरे हमदम मेरी जिंदगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जानव मेरे हमदम मेरे जिन्दरी चाहतों का सिला खुब हमको मिला खुशी से जोमने दे अब तो दिर रुबा प्यार के दर्मिया होंगे सबने जवाँ जनम जनम न होंगे मिलके हम जुदा जानव मेरे हमदम मेरे जिन्दगी जानव मेरे हमदम मेरे जिन्दगी तुम ले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जाना मेरे हमदम मेरे जिन्देगी तुम ले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशे Monty, Monty बेटे, कहा गए तुम? आजा आजा, शावाज, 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 आरे बेटा जानते हो कौन हम आपके, हम आपके डागा अंकल है यह देखो आपके लिए क्या लेकिया है यह देखो, तीसाली चॉकलेट्स Monty, Monty, Monty That's like a good boy टागा, तुम? Good morning sir, मैं यहाँ से गुजर रहा था सोचा आपको मिलता जाओं आपका नाती है न, बोला प्यारा बच्चा है Very nice boy यहाँ तुमारे आने का मकसद किसलिया हो तुम? मेरे आने का मकसद तौबे जानते हैं sir मेरे प्रैक्टिस में आज तक मैं कोई केस हारा नहीं मुझे डर है कहीं मेरे करियर में कोई दाग न लग जाए सच का मकाबला करना सीखो डागा जूट की बुनियाद पर खड़े हुए इस केस में शाहिद हार नहीं तुम्हारा मुकदर इसलिए तु आया हूं sir अगर आप चाहें तो मेरा मुकदर शमक सकता है राजू भटनागर जेल की सलाखों से निकलकर एक शरीफ शहरी के जिन्दगी गुदार सकता है राजू भटनागर लाग बुरा इंसान सही लेकिन ऐसान की खीमत चुकाना जानता है एक हसते खेलते मासूम बच्चे को टुकड़ों में बदलने वाले हैवान की जिन्दगी को रिश्वत से खरीदने आए हो जस्टिस सतेन जिन्हा के समय को खरीदना चाहते हो अब तक तो मैं तुम्हें एक खुदगर्ज और लालची इंसान समझता था मगर आज पता चला कि तुम्हें एक नहायत जलील गिरे हुए और घच्या इंसान जी चाहता है कि तुम्हारी वकालत की प्रैक्टिस के रिश्व को जब करा दू नफाओ जाओ यहां से Get out of here and don't ever come back Your Honor, पुलिस तहकीकात और फॉरेंसी जाच से यह बात थाबित हो चुकी है कि वो बच्चा से धिल्शामदास का ही था जिसका किड्नैप और मर्डर राजी उफटनागर नहीं किया था यह नहीं वो फाइस जिसमें राजी उफटनागर के खिलाफ सारे सुबूत है यह रॉनर, अब फैसला आपके हाथ में है लेकिन कोई भी फैसला देने से पहले आप यह जरूर सोच लीजीगा कि यह शखस समाज, पुलिस और कानून सब के लिए खत्रा है इंसानियत के नाम पर बदनुमा दाग है इस वहशी तरिंदे के लिए तो फासी की सजा भी बहुत कम है इन रिपोर्ट्स को स्टडी करने के लिए अदालत को थोड़ासा वक्त चाहिए लहाज़ अदालत अपना फैसला तीन दिन बाद चुनाएगा जैज साहब जैज साहब जैज साहब उस कोर्ट के जजज के घर में मैंने चायज जरूर भी है ये मुकदमा खत्म हो जाने के बाद उमीद करता हूँ के ऐसा माकाब भी मुझे देंगे शौर हम आपकी खाहिश को पूरा करेंगे थैंक्यू अदालत ने आपको छोड़ दिया तो मेरे घर में और सख्त सदा दी तो जेल में जिया जिया लेकिन अदालत का फैसला तो आप ही के कलम से लिखा जाएगा जिया मिलकुल मेरा कलम जब कोई अदालत का फैसला लिखता है तो उस पर मेरा नहीं इंसाफ का हक होता है अच्छा अच्छा तो फिर आप अपनी उस इनसाफ की ताकत को बता दीजेगा के राजु भटनागर जो है वो दोस्तों के दोस्त है और राजु साब आप मुझे धंकी दे रहे हैं मैं तो गुजारिश कर रहा हूँ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे ऐसी ही गुजारिश ऐसी ही रिक्वेस्ट लेके आपके वकीर मेरे घर आये थे जी है मैं जानता हूँ और आपने उस साले को गेट आउट करवादे थे घर से और इसके बावजूद आपकी इतनी हिम्मत कि आप इस कि गुफ्तगू मुझसे करें। अरे नहीं नहीं जैसा मैं तो मैं तो आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि राजू भटनागर जो है वो कुयाम आदमी नहीं है। पैंतिस साल में मैंने पैंतिस सौ मुझरमों के साथ इनसाफ किया है। लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि उन सबसे ज्यादा घटिया, कमीने और जलील इनसान आप है। एक बात और सुन लो राजू भटनागर। कानून की नजर में तो तुम गुनेगार हो ही। आज इनसानियत की नजर में भी तुम गुनेगार हो गए हो। तू तो कहता था कि दो चार पेशी, दो चार सुनवाई और मामला फिनिश। एक बात याद़ टडागा। अगर मुझे सजा हुई न, तो बरेगा तू भी। गुस्सा करना सहित के लिए बहुत बूरी चीज है। रिलाक्स। अरे क्या रिलाक्स। देखो। इस केस की चावी, जस्टिस सिना के हाथ में है। वो चाहें तो तुम्हें बाईज़ात बरी कर सकते हैं। और वो चाहें तो तुम्हें फांसी के फंदेप लटका सकते हैं। Do you understand what I mean? Do you understand? Yes, I know what you mean. अरे क्या राजु भाई, नौकलाक से राउंड पर राउंड मार रहे हो। बोलो तुसे के क्या परिशानी है यार। अरे दोस्ती की है तो निवाना भी सिखो यार। क्यों? आप उनको मालूम है राजु भाई को क्या हुआ है। क्या हुआ? तद हम लोगों की रहाई का दिन है, जेल से जा रहे हैं। इसलिए राजु उहाई थारा उदास हो गए। बाहर निकल कर तो तुम लोग वही चोटा मोटा काम करोगे। कितना कमा ले तो? राजु भाई, बुजरुगों ने कहा है कि आवरत से उसकी उमर और मर्ज से उसकी कमा ही नहीं पूछनी चाहिए। ने, मेरे पूछने का मतलब कुछ और था। बाहर निकल कर अगर मेरे छोटा सा काम करोगे। तो उसके बदले में पांच लाक रुपे दूँगा। पांच लाक? तीनों को पांच पांच लाक। करना का है? विटनैप करना है इस बच्चे को अगवा करना है इसे एक बीड़ी पिला अरे जेव में पास्सो पशपन है और बीड़ी मांगता है मांगनी की आदत पड़ गई ना, चोर चोरी से जाता है, हेरा पेरे से थोड़ी जाता है सलाम साब यह हमें सलाम करने वाला कौन पाइदा हो गया? क्या है बई? वकील साब ने आपके लिए गाड़ी बेजी है वकील साब? वो वकील की अपने फीस नहीं दिय था तो उसने अपने को सजा करवा दिया था लगता उसने गाड़ी बेजा नहीं जी, यह डागा साब ने भीजी है ओ डागा साब ने अरे वो वकील साब जो बातों के सच्चे हैं देल के अच्छे हैं शेकल के लुच्चे हैं वो वकील साब वह अच्छे उन्होंने गाड़ी बेजी है, गारवाजा कॉलो गाड़ी मढट है ना पहले कभी, चलो चलो बाप, ये नोट असली है या डुपलिकेट है? खुद हाथ बढ़ाव और देख लो अखुद है? यार, बिल्कुल असली है, लगता है अभी अभी नासिक के टाकसाल से निकाल कर लाया है गरम है क्या? अरे, एकदम गरम है ये फायल है इसमें लिखा है कि बच्चा कितने बजे सोता है, कितने बजे उठता है कितने आउस दूद पीता है, दिन में कितनी बार पीता है उसके घरवाले उसे कब और कहां घुमाने ले जाते है लेकिन याद रहे, मुझे बच्चा 24 गंटे के अंदर चाहिए नहीं तो? नहीं तो Anyway, मेरा प्लान इस तरह है एक मिनिट वगिल साब हम लोग काम करने का इस्टाइल ऐसा है के काम तुमारा, पिलान हमारा Correct यह अपना यार खोपड़ी है ना इसकी खोपड़ी की चक्की जब चलती है ना तो भगवान भी शैतान को याद करना शुरू कर देता है क्या करता है शैतान भी भगवान को याद करता है हाँ, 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 हाँ हाँ, सुन ओ शेरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाएना खाली बिगडी बनाती है तू सब के काम आती है तू सुन ओशिरा वाली जोता वाली गर से तेरे कोई जाए ना खाली बिगरी बनाती है तू सब के काम आती है तू सुन ओशिरा वाली जोता वाली गर से तेरे कोई जाए ना खाली तेरे मन में है क्या किस दो है पता तेरे मन में है क्या किस को है पता कुछ होता नहीं तेरी मर से बिना हमने बस यही मा की है दूओ हमने सपनों का संसार दे चाहे दिल जिसको वो प्यार दे सुन को शिरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाए ना हाली प्यार देरे लोता वाली कोई धूंडे यहा कोई धूंडे वहा हाँ कोई धूंडे यहा कोई धूंडे वहा तिरे भरती गगन तिरे दोनों जहा हो आए हम तो यहा बस ये सोच के तू बना देगी अपना भी का तिरे चर्णों में शत शत प्रणा हो हो सम ओशेरा वाली जोता वाली दर से तिरे कोई जाए ना खाली बिगड़े बनाते है तू सब के काम आती है तू सुन ओशेरा वाली जोता वाली दर से तिरे कोई जाए ना खाली सुन ओशेरा वाली जोता वाली जोता वाली बिगड़ी बनाती है तू सब के काम आती है तू आज तो कमाल हो गया पुलिस कॉलनी से बच्चा तो चुरा नहीं पाए अपनी जान बजा कर भागना पड़ा खोपड़ी की खोपड़ी यहां अटक गई अब मुझे कुछ नया आइडिया सोचना पड़ेगा आइडिया आइडिया सोचना तेरा काम नहीं है बेवड़ा तु बेवड़ा पी, सोचना काम मेरा है अबे मुझे चालेंज मत दे मेरी खोबड़ी के इंजन में ये बेवड़े का पेटरोल जाने थे फिर देख मेरी आकल की गाड़ी कैसे दौड़ती है ये लो अबे ये क्या है सिर्फ उबले हो चने ये एडा को घोड़ा समझता है क्या आज तक तो ये ही कहते थे अचानक हाजमा क्यों खराब हो गया अबे अपने पैजामे में रहका बात कर किसी अच्छी होटेल से तीन तंदूरी चिकन तीन चिकन फ्राई तीन चिकन लॉली पॉप फटा फट ले किया जा फटा फट ले किया अबे ठेर जाए ए दडियल क्या नहीं देना अबे एडे तेरे भेजय में खिड़े पड़ गए है क्या क्यों इतना लंबा ओर्डर तो दे दिया अबे बिल तेरा बाप चुखाएगा के मेरा बाप चुखाएगा आरे बिल देने के लिए बड़ा दिल होना चाहिए दिल जब केब में नोट भरे हो ना तो महीं अबले होए चाने नहीं खाने वाला ती यार क्या आइडिया दिया यार अरे आपन लोगों की कडकी तो दूर हो गई फिर ये देसिकाई को पीने की स्कॉच मंगा स्कॉच स्कॉच, मंगा स्कॉच, स्कॉच पीने के लिए थोबडा दूसरा चाहिए, यह नहीं चलेगा और बेटा, बारास तो रुबी की बाट लियाती है वो अबे, बारास हो या बारा आजार के, आपन के बाप का क्या जाता है तेरा मतलब वकील साब का सारा माल जो है, वो तेरे गले की गटल में उतार देवे अब एक तो वैसी हम लोग पुलीस की ब्लैक लिस्ट में हैं ज्यादा हुशारी मत करो, नहीं तो पबलीक को शक हो जाएगा एक तो वैसी वो बच्चे को पुलीस की कॉलीस होड़ा ना, बहुत मुश्किल काम में बता रहा हुँ है तेरे को तो फिर क्या करें? तुम दोनों ठहरे आंगुटे चाप, लेकिन आपन मीडिल फेले क्या? ठीक है ना, क्या गड़ी-गड़ी यही बात करता रहता है? उस वकिल के फाहिल में साफ साफ लिखा है कि वो बच्चा हर संड़े को अपने नाना, मतलब जश्चाप के बंगले पर रहने को जाता है हा तो क्या हुआ? अरे यार समझने की कोशिश कर, वो बंगला मड ऐलंड पे हैं और सिर्फ दो पैरेदार हैं और नोकर पीछे, पीछे कोटर में रहते हैं, क्या? अरे जियो मेरे लाल, दारू पीके तो तेरी खोबडी की जोबडी में ट्यूब लाइट जल जाजी है और डाल पे यह ले, जल्दी से लंबा घूट मार ले, लाल पर यह अंदर जाएगी ना, कुछ ने कुछ बाहर नाचते निकलाएगा, यह ले, बाद, पिले क्या हुआ? अरे अंदर आग लग गई है अरे, आइडिया, अगर ऐसी ही आग, जच के बंगले में लग जावे, तो? जल्दी करो, जल्दी से क्मानी लाओ, आमें तर, अरे आग लगी है वह, अबे तारीफ करा, अरू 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 बापरे, क्या अग लगी है अरे ये भी कोई आग है, ये तो यू बुझाएगी अबे तू बिटवाएगा ये एक ने पांच वर्वेकेट चाहिए इसको बुझाने के लिए ओफो आप लोग बहसी करते रोगे या कुछ करोगे भी है आप करेंगे ओफो आप बुझाईए आप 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 हम लोग फोन करका आते तू आप बुझादे तू इधर पीज़ा रहा हुदर ज़र पूरा भंगला देख लिया बच्चा तो कही नजर नहीं आ रहा है अगर तूने बच्चे की फाइल देखा था ना उसका नाम क्या है मॉन्टी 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 अब या बच्चे को आवाज दे रहा हूँ मॉन्टी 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 ये क्या कर रहें आप ? क्या कर रहें आप ? पानी देलाँ ओफ़ो आज यहां नहीं यहां लगी है सर इसको पकड़ेंगे आप इसको जी? खब रहे मद न आ रहा हूँ लेकिन.. कहा जा रहे है आप? आ रहो आ रहो ओफो बहुरे कुछ पता चला? जी डड़ी फायरमेन के भेस में वो तीनो किड्नैपर ही थे कुछ ही दूर उनके कपड़े भी बरामद हुए लेकिन.. लेकिन ये पता नहीं लग रहा कि इस सब के पीछे उनका मकसद क्या है? आपका नाती हमारे पास सही सलाम होते कौन हो तुम? किड्नैपर हमारी बात मान लोगे तो बच्चे को खरोंच तक नहीं आएगी वरना मुन्ने के बदले में कितनी रखम चाहती हो तुम दो दिन के बाद सब मालूम पड़ जाएगा तब तक खामोशी से दूसरे फोन का इंतजार करो और हाँ बच्चे को ढूनने के कोशिश मत करना वरना उसकी जान को खत्रा भी हो सकता है हला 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 नहरी प्लीज दे दीजे ना विकास विकास अगर मेरी मुन्नी को कुछ भी हुआ ना तो मैं तुमें कभी माम नी करूँगी किसे का माम नी करूँगी मैं बीटी मेरा मुन्ना मेरा मुन्ना रो रहा होगा उसे भूख लगी होगी मैं अपने मुन्नी के बगर नहीं रह सकती में बार जाओंगी मुझे मेरा मुन्ना ला दो मेरा मुन्ना ला दो अबे ये तो सला बहुत चालू चीज है अबे आख मारता है आई बहुत रोमेंटिक माबाप के अलाद मालूम बढ़ता है बाप अबे क्या गड़ी गड़ी आख मारा आख मारा आख मारने का नहीं चाल कड़ो जा अबे अपन कपड़े बत लेंगे मैं तेरे को हीरो बनाता हूँ आजा लेट जा पाउंच सिधा कर ना बुल आव मेरे आल महीने भी अभी चलो यह यह पैने करना यह यह पैर आई दूसरा आई शवाश आई शवाश यह वी ना साला क्या दिख रहा है बिल्कुल मेरे जैसा हीरो है ना बिले प्योड़ा इसका कुछ करना वो पेट पूजा जल्दी करना यार कितना टाइम लगा रहा है दूद का बाटली तयार है दोस्ट अभी पिला देता हूँ आ आ रहा है तू छोड़ मैं पिलाता हूँ आ जा आराम से पिलाना दूद पिले दूद पिले अरे यारे शकर डाला है कि दी यारे दो चमर शकर डाला है पिले एक मिनट चेकर गरम तो नहीं है करम अभी करता हूँ पहर रहे तू इदर उसे बख़ू आज आजार पूछ Near इजल का, पूंचे जल का, इनकी जल का, ईजल का, मैं सर इतना गरम है गरम है बुच्छता है okay अरे मारा, तुने मही मारा क्या करता यार, इस को चोड़ा लग जाती तो इस ने मेरे को क्यो मारा। तुने मुझे क्यो मारा। तुने मेरे सर के ओपर गरम दूर के ऊपर का गरम-गरम इसने मुझे चेक करने के लिए बोला था अबे जब तुम्हारी वज़े से रोने लगा है। चुपकरा इसको ले बे, जब दो चले ना अले अले.. अले.. चुपो जा लेटे ऐसे तो मैं नहीं चुप होने वाला, सुझे अरे हम लोग जगणा नहीं करने था हम तो उसको देना यार एई चुप कर इसे ले जाना यार चुपो जा अरे चुपो जा बाबा अबे मरवा दिया ना सला वो रात भर होता रहेगा ना खुद सुएगा नाम को सुने देगा अरे कैसे रोएगा अभी आइडिया निकलता हूँ पहले घुट मारने दे मेरे को खाली है आइडिया चाहिए तो बोतल भी चाहिए अभी मैं बोतल लाता हूँ रास्ता किदर है? इदर है हारे हा रास्ता तो मालूम नहीए आइडिया देगा यह लीजे साहब हलो डॉंग नमबर प्लीज क्या चाहिए साहब फोन करना है साहब दस बज गए है मुझे दुगान बंद करनी है पहले अपना मूव बंद कर यह ले साव रोपिया दुगान एक गंडे के बाद बंद होगी जा फोट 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 क्या नमबर है? हालो अरे यह कैसा बच्चा पेदा किया है ना दूद पीता है ना सोता है रोता है कान हो तुम हम वही लोग है जिसने बच्चे को किड्ने अप किया है क्यों रोता है वो देखो देखो भीया दूद में शक्कर कम होगी यह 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 दूद बहुत कर्म होगा कोही न कोई वजातो है जब अ दूद नहीं पी रहा रोरहा है क्या मिया Mayra मौद्ण रोरहा है अरे रोरो क्या हमारे इमाग का दही बना दिया है उसने अब उसको सुलाऊ कैसे सुनो प्यार से कोट मिले कर पीडस से लाइए फिर उससे लोम्य सुनाएंगे थो वो सो जाएगा लॉरी यह लॉरी क्या होता है लॉरी लॉरी काना भीया अच्छा हलो मोना किसका फोन था मोना हमारा मुनना भूल का है विकास हो रो रहा है हुची मेर वच्छा वापिस लादो हुची मेर वच्छा हुची मेर बॉननना चाहिए मेर बॉननना लादो हलोलो हम ते सहने पंदल को लादो नाचैङिंगे हलोलो हाँ चै है भे? तू क्या हसरा है हसरा हो तुम दोनों पे एक बच्चे को नहीं चुप करा सकते हैं और खुद को बड़े तिसमारखा समझते हो तू चालीस मारखान बन जाना तू तरह चुप करके दिखा इसको अभी चुप करा देता हूं बस एक लोरी बता दो लोरी? वो क्या होती है बे? मालू मैं समझिया लोरी वो होती है जो महमूद ने कुवारा बाप ने बच्चे को सनाई थी वही वही अभी अपन की खोपडी में थोड़ी थोड़ी लोरी घुमना शुरू हो गई है सोजाना तो सोजाना सोजाना भई सोजाना अबे अब क्या हुआ? क्यों है रोता हुआ? हम तुझे जान गए तुह पहुचा हुआ अबे अब क्या हुआ? क्यों है रोता हुआ? हम तुझे जान गए तुह पहुचा हुआ? सरदर्द है सारा हाँ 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 अपने बचे बारा हाँ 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 सरदर्द है सारा अपने बचे बारा हमने तो यह माना के तु है बाप हमारा बाप हमारा अब अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ का है तु शोर करे रे बचुए का है तु शोर करे रे बचुए का है तु शोर करे रे बचुए का है तु बोर करे रे बचुए का है तु बोर करे क्या चीज पता है तु बचा या बला है तु अब उनको गरम मत कर यू नाक में दम मत कर अबे ऐसे चिलाएगा तो ये सोईगा कैसे तो क्या करूँ वही ऐसे गा ऐसे सोजा तू मेरे जानी ये होगी महरबानी मत और तिला पानी याद आई हमें नानी जब तक न मिले माल तू है आख का तारा अबे अब क्या हुआ क्यू है रोता हुआ हम कुझे जान गए तू है पहुचा हुआ चुप हो विजा तेरी तो मत फाओ खा तेरी तो बंगा न ले तू हमसे शाना न बन कसम से हम आज कल है कड़की पैसे जो गिरे जड़के चल देना फिर ऐ लड़के पतली कली पकड़के अब सो भी जा हमको भी बाड नींद ने मारा अबे अब क्या हुआ क्यो है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हाँ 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 अपने बज़े बारा हाँ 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 सरदर्द है सारा अपने बज़े बारा हमने तो ये माना के तु है बाप हमारा बाप हमारा सो जाना तो सो जाना सो जाना वही सो जाना वहुँआ बजरंगबली, मेरे भक्ती में कमी रह गई है, तो मुझे कश देदू मेरे मौंटी की रक्षा करना, प्रभू मेरे मौंटी की रक्षा करना, तुम्हारी सवगंद, मैं उस वक तक अन्न का दाना नहीं खाऊंगे जब तक, तुम मेरे मौंटी को सही सलामत वापस नहीं लाओगे, मेरे मौंटी की रक्षा करना, प्रभू युझ को अचरू की हुड़ में झान Gender syntax भी जखड़ में झाने? झासों युझ कला due हुआ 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 है अब ब्योड़े तेरा नाशा तयार हुआ के नहीं बै बना रहा हूँ यार भेजा काय को कहता है अब बै जल्दी बना नहीं तो नाखून के साथ साथ उंगली भी खा जागा सला अबे क्या करता है अबे मुभे धुग रहा है नाइ इदर तुक बोट आलो साला कजरपटी के वलाद देखूं क्या हो रहा है भारत देश में एक होपड़ी तेरको तो अंग्रीदी पढ़ने को नहीं आता रहे नहीं किसको पढ़ना नहीं आता है नहीं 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 मेरेको नहीं आता है क्या हुआ धेगना तो आता है वह इस्टाइल से अब क्या हुआ? अब ये क्या है? इतना थूखता कोई? तेरा मुए के बाल दिये बै? मैं तो उधर थूख रहा था जाप, मारूगा शाला, जूटा कहीं का छी, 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 सर्पई मालता रहता है तिक, जन्ना साला अब वो तो बच्चा थूख रहा था अब बच्चा, अब फकला जी नी अब लुका होटा कहा करता है अब यार तुम जगडा करोगे या बच्चे को डूंडोगे मैं इस दर्वास ही सहाना था भी अब उदर क्या देखा इदर इदर जल जल हाई और नो कि और से देखा था बच्चा। जब चलंगा है ॉप देख रहा था अभी की ते रहा बच्चा। देख रहा था ठैकर बच्चांग यो कर अंदर जाक रहा है। प्षे तम्शू पकदा खिला और फथफ्ट मैं बगड़ता हूँ, आचा बहुत लगा क्या रही फिर से लग गई सरपे खोपड़ी की खोपड़ी तो पंक्चर हो गई ने ने, अभी बाकी है जग लगा, फूठा मेरे को अरे, वो तो जा रहा है तरिया कुपड़ी, तुझे इससे लगी थी न यह रहा हुदारिया, ठेक दिया अभी क्या करेंगे? कुद्ते हैं उदर? हाँ मैं नहीं कूदने वाला क्यां नहीं कूदने वाला अभी अभी क्या? वान, टू, थ्री और कूदना आरे नहीं मेरे डर लगता यार मैं काम करता हूँ, मैं शीडी से जाता हूँ यार तुम्हारी आने जाने में हमारा बच्चा निकल जागा, वो देख तुआ डांट रहे का मेरे कुछा ले नहीं डांट रहे खोपड़ी तु एक काम कर, आग बन कर ले आग बन कर ले, आग बन कर ले, रेड़ी वान, तू, आग ट्री बच्चा, बच्चा कोपड़ी का है कोपड़ी, का रहे कोपड़ी नीचे का रहा अरे चलो किदर क्या किदर गया जिदा तो इदर ही था बगे दिख्ते कहा गया है अरे अरे यार, यह छोटू और मोटू खोपड़ी कहा गया हो गया? पता नहीं पई अरे मैं तेरे को भेकायरी दिखाई दे रहा हूँ नहीं तो और क्या है तू अरे बेस मत करना तू कितना बात माल रहा है तो क्या शेए की तैसी साला मैं खोपडी हूँ खोपडी खोबडी, अरे, खोबड़ी आपनाा खोबड़ी, और 嗎? कहा गायब हो गया तूथ कहा गायब हो गया तूथ , खोड़ी माना नीचे करे गया तो अच्छा वा नीचे , कुछनाबबा तो में बच गया नहीं होर्च मर गया तूो और भाले पर। मैं नहीं आता हूँ बच्चा कहा गया वो चोटा सा कपुर की गोली की तरह गायब हो गया है सलाम साहब क्या मांगता है रम विस्की या बियर कल रात ठीक दस बजे इस दुकान से एक फोन किया गया था साहब शराब की दुकान है बेवड़े लोग बोटे लेने से पहले टेलीफोन घुमाना शुरू कर देते हैं मेरे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस दुकान से कल रात दस बजे किसने फोन किया था दस बजे? साहब दस बजे तो मेरी दुकान बंद हो जाती है और इस वक्त कहा मिरेगा? साहब सामने होली बिल्दिंग है तो फ्लोर पे झाती हुआ प्लोर पेडित । काम गार तू हटना आ यार तू यह बज़व देखता हूँ और तू इधर ही खड़ देखना और तू इधर जा रहा है और नीचे नहीं देखना हो चारो देखना कितने हैं और है किसे कैसे खाटी जा रहा है कपाका तरे को रात को आम लोग दूद्ध पिला रहा है तो नखरे कर रहा है यहां को वाप का आजा नि भाग जाए, पता नहीं क्या छीज का बनावा यह बचा यार अंध्य हो, क्या देख़्रो नहीं चल सकते गॹ्याक.. मैं नहीं हुझे कुछ दिखाएं अक्टिंग करता हो तक सार्थाम कैने का मतलब है महराजा विक्रम सिंग के परिवार का सुर्फ एक ही सदत से जिन्दा बचा है यह बालक जो तुम्हारे हाथ में है इसको खत्म करके मैं अपने वश का राज काईम करूँगा कृपाल सरिंग नहीं सना पती जी मैं आपके हाथों इस बालक का वद नहीं होने दूँगा अगर तुम बीच में आओगे तो मैं तुम्हारे भी खत्म का दालूगा कात उसको इंजेक्शन लगा कर सीथे यही आ रहे है यही आ रहे है अरे मुझे पहला नेलायनी जी की शुटिंग पे जाना है अगर मैं लेट हो गया तो वो मुझे अपनी फिलम से निकाल देंगे हजूर थोड़ा इंतिजार कर लेजिए पहलाजी से बात मैं कर लेता हूँ और मेरा सीरियल कल संडे एर पे आने वाला है आप थोड़ा और वेट कर लेजिए तुझा आप बच्चे को जल्दी लेकर आओ जी वाभी लेकर आता हूँ यह बच्चा अब तो तेरे नसीव खुल गए तो स्टार बन जाएगा वह स्टार अरे बदंद रूट गया रहे आप रहे अरे यहां तो शूटिंग चल रही है अरे यह फिल्म सीटी है यह शूटिंग नहीं चलेगी तो क्या रम और विस्की चलेगी अबे बेव्डे तेरे को हमेशा विस्की और रम किसिवाद दूसरा कूश सुजाई नहीं देता है क्या बच्चा आगया सर, सर बच्चा आगया बच्चा डून बच्चा किदर बच्च्चा अरे वो फिल्म वाला बच्च्चा है अबया, यह वही इसला बच्चा की शेतन है, अबया वही है महराजा विक्रम सिंग के परिवार का सिर्फ एक सदस से जिन्दा बचा है अबया बच्छा है, किसी का भी बच्छा उढा के ने कराते हो अबया बच्छा जोनाथ अरे सरफ पांच मेर्ट की बाता, सरफ एक शॉट लेना अबया चल्ट मेरे चाहिए जी के रजी चल्ट अरे डिरेक्टर को किरा दिया, अरे मारो इनको हम जुनियर आटिस्ति यह काम फाइटरों का है रमेश फाइटर किरा रहे, फाइटर ही इंगरे मारो उनको मारो मारो इसको पकड़तो तु तो मानने को आरे यार क्या है अरे पकड़तो मारे मारे अबय पागल है क्या यह चूत हो नहीं रहा खाली हूं हां कर रहा है सिर्क नजदीक आते है मारते नहीं है, देख अईसा क्या, तो आपून मार सकते है सर, देखा मैं कितना ओड़के किरा चुपे यार, मुझे पहली मर्दवा पता चला मेरे अंदर कितनी ताकत है यार तेरे अंदर ताकत नहीं है वो ऐसे उड़कर गिरने के पैसे लेते क्या बात करता है यह देख अरे फिल्मी फाइट क्या करते हो असली मारो तू भी जाना मैं कैसे जा सकता हूँ मैं तो स्टार हूँ स्टार है कैसे लखता चल चल अरे बाल को लाकात मुझे कंपने के ड्रेस तो लटादे अरे भी ट्रेस तो लटा दे जगां कैसे मारा मेनो लोगों को तुन्हे आकले नोडे है हम दोनोंने भी मारा है अरे मैं वो गिदेर है कौन? अबे यार! अरे पकाले रे! यह क्या फिलम की पुलीस है क्या? फिलम वाले नहीं, सिकुरूटी है, असली, गपा गप मारेगी, बाग! अरे बाबर, बाग! यह उन तीनों की तस्वीरे हैं, और यह उस बच्चे की, शहर का चपपा चपपा च्छान मारो, मुझे वो चारों किसी भी कीमत पे चाहेंगे! हम तू लोगन का मुँ मांगे कीमत तेप! पर हमरी दू बात तू कान खोल के सुन लेओ और काट बांद लेओ! पहला एक यह खेलमा गल्तिया कौनों कुन जायस नहीं हो! यह जा है की हमका हार परदास नहीं हो, हमका हार एकदम परदास नहीं हो. इग आदमी लोग का चाही ह mommy! इचारों आदमी हम लोगन का चाही ह Southwest रषॉका मारो! एक एक बिल्दिंग, एक एक होटल और एक गेस्थाउस की तलाशी लो और जैसे भी हो फॉर इन बच्चे का पता लगाओ Do you understand? मैं खुछ नहीं सुनना चाहता I want results and immediately Do you hear? Immediately, understand? Over and out, go on अरे पीछेर दो, गारी के प्रेक फेले पीछेर दो पीछेर दो झाहता पीछेर दो, आरे पीछेर दो प्तेकल पोस ही अए पाब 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 मार शुट्टिया यो है ओ बबा बजरंगबली तेरा लख लख शुकर है तुने इस बच्चे को तो बचाया नाल नाल हम दोनों को भी बचा लिया यार ओ पाई वो तो जा रहे हैं चल हम भी अपनी गड़ी की ब्रेक ठीक राईए चल चलिए बच गए मितरा रब तेरा शुकर है ओ पाई अरे अरे बहुत थक गया यार मैं भी बहुत थक गया हूँ मैं तु बलकुल नहीं थका तु कहां से थकेगा थकते हैं जिनके यहां कुछ होता है जो सोचते हैं तो एक काम कर तु दरा चारवत ध्यान मार मैं जरा ऐसा करके सोचता हूँ दिमाग नीचे करूँ को तो थौट बहुत आते हैं मैं भी थोड़ा सोचता हूँ लेकिन तु सिर्फ उपर मत देख नीचे भी देख बच्चा है कई निकल न जाए मैं भी थोड़ा सोचता हूँ कोबड़ी के साथ सोकर कोबड़ी में कुछ आता है क्या नहीं क्या है? माफ करना माफ करना बोलके फिर सोगे यह लोग तु सोच रहे हैं सोचने दो बच्चा डूनता हूँ मैं बच्चा अगर मुझे मिल जाए तो पांच उसके पांच इसके दस और पांच मेरे पूरे पन्रह लात सब मेरे हाँ हाँ अले दोस्तों से गड़्डारी करता है तु नाइ बच्चा डूनडूँगा मैं लेकिन हम तीनो खाएंगे तीनो हाँ कोपडी बच्चा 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 हुआ हाँ बच्चा वह बच्चा बच्चा अब अरे बच्चन पली का भगतते उसके साथ है यह बंदर अपने पंदर लग पलो मेरा उटर लेके बागत या अरे हुई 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 है ठामबा रे, ठामबा, युखोनमा-भई, कोड़े दे लाएे, लइसेंस दाखो रे तुमको दिखाई नहीं देता या? वो गारी क्या आगे आगे भाग रहा था आगे भाग रहा है तु क्या हुआ? तुमको आखे नहीं है? चलो पोलीस्टेशन पॉली स्टेशन मुझे एरपोर्ट जाना पॉलिस टेशन एयरपोर्ट जाना है ने तो रिक्षा पकद ने है चलो फॉली स्टेशन तू क्या करा यार तू क्या करा यार तुम हटाना तू कई को बीच में आते mean we are my वाही का माम ले द तू कषुब बैटो ये क्या है बे? आज के भेवडे का इंतजाम पासाओ अब या खूसट पांस्तो के चकर में अगर वो पंदरा लाग नूपे निंकल गे तो मामा, दूदू, है आमा, दूदू, मामा, दूदू, मामा, दूदू, मामा चहरा जो ना देखेगी मर जाएगी रो रो के कोई कैसे जिएगी मा, कोई कैसे जिएगी मा, देते से जुदा होगे के चहरा जो ना देखेगी के चहरा जो ना देखेगी कोने, कोने में गुजी है तेरी किलकारी गुजी है तेरी किलकारी आ, सुन ले मेरी नोरी आ, सुन ले मेरी नोरी मेरी गोद में तू सोके चहरा जो ना देखेगी अरे यार इस छोटू ने तो तिगनी का नाच नचा दिया है कहां गया? कहां छुपा है कठोर? सामने तो आजा ममा अरे पकड़ो अरे पकड़ो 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 अरे यही सब करते रहो है कि भागो कि भी? किदर रहो है? इधर से मर गया पकड़, तू समाल मेरो का पकड़ो आजी है नहीं समाल सकता यार पलिस इधर ही आरी है तो बना यार उन्हें पता चल गया कि हमने इसको किडनेप किया है मर गया आज तू उन दोनों ने कहीं हम लोगों को पैचान लिया ना तो मैं तूम दोनों को छोड़ का भाग जाऊँगा आज बाकवास करता है मुह खोलता है तो अभे तेरे को देख पुलिस को मारना देख अलाप कुछ करो यार कुछ को तो नमस्ते क्यों रहाए नहीं सिर आप उसके आरकदों पर ध्यान मत दीजिये क्या है नहीं उसका उपर का हिस्सा थोड़ा खाली हो गया है अच्छा तो डॉक्टर ने कहा है कि उसको जड़ा ठंडी हवा में गुमाईए तो ठ्की हो जाएगा जगो तुम लोगोंने इधर कोई बच्चा देखा है हाँ सब देखा है मेरा मतलब है कि रोज आत को सपना देखता हूँ कि मेरी शादी हो गई है और मैं दरजनों बच्चों का बाप बन चुका हूँ यह भी थोड़ा पागल है मैं सपने ओले अले बच्चे की बात नहीं कर रहा हूँ में उस-बच्चे की बात कर रहा हूँ जिसे कुछ लोगों ने किडनैपकर लिया ए कुछ समझ में आया कि नहीं यह रही उसबच्चे की तस्वीर अगर यह कहीं दिखाई दे तो पली स्टेशन में खबर करना है खुपड़ी ये तो हाँ साब को अभर मिले तो सबसे पहले आपको आपको बताएंगे साब क्योंकि हमारा कड़ा भी है हमारा फेर्स है क्या वा क्या बात है पागल है ना तुमरा इलाज कहा पर चल रहा है ईलाज इलाज कई कर इलाज ढौक्टर दिखृत पागलों के सबसे बड़े डॉक्टर है उन्ही कर इलाज इनको चल रहा है हाँ उनका नमसा ऐा है लेकिन खुली हवा में सेर करने के साथ साथ इसके सर पर आवले का तेल भी लगाया कुरो समझे सर आवले के तेल से भी अच्छा इलाज है मेरे पास वो ये है के सुवा सूरज निकलने से पहले ना के एक नतिनी से पानी अंदर खेच कर दूसरी नतिनी से निकाला जाए तो इनके दिमाग का सारा मेल बाहर, पागलपन दूर और पैदा निवा तो पैसा वा बेश अरे वा, हवल्दारी से पहले चौपाटी पे दवा बेशते थे क्या तुम को कैसे मालूँ, तुम जोच्छी हो क्या हवल्दार मैं कहा तीन पागलों की बिंदो फस गया हूँ यार टाइला कौन? ये दूसरा? तू? दूसरा? पकड़े जाएंगे, बहुत जला रहा यार अरे हवल्दार जाओन आपना काम करो यार, बखवान बलावक देगा गया अरे, सुनो ये पागलपन के दौरे में किसी को थंग तो नहीं करता पागल? को न? मैं पागल नहीं हूँ हर पागल यहीं बोलता है कि मैं पागल नहीं हूँ खेर, वो बच्च अगर कही नज़र आ जाए तो हमें खबर कर देना आव जाओ तो सही अरे खोपड़ी धुआ अरे खोपड़ी धुआ अरे वोपर तश्पुष के आग लगी है अरे बुझा आग बुझा तू बुझा मैंनी तू पर रहे मैं बुझा नहीं हम दोनो साथ में आग बुझा आते हैं हाँ एक दो ती अबे क्या क्या तुझा आग बुझाई आग तो बुझा दी आगी सब फ्रेक्चर कर दिया वो तो पहले ही जही था पहले जही था वो किदे रहे अबे बच्चा किदे रहे बच्चा अबे आगी अबे आगी अरे यह देख जा रहा है जा रहा है फक्ला though आगी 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 हाँ आग आगी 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 बच्च months वा आगा कि अपने पैसे तो जाएंगे पानी में अपने से बच्चे ने बरबाद कर दिया या पकड़ो उसको या आई ये साब जल्दी आई ये चल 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 कर अरे बाब रहे चलो बैटे तुम्हारा राउंड पूरा हो गया उत्रो नीचे अरे नीचे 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 अरे कैसे उत्रे तुम्हार प्रिया रहे तुम्हार पैसा देने के बाद मैं अपनी आखे बंद कर लूगा इसके नाना के घर से उठाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाई है अरे लोरी भी सुनाई और तुम कहते हो तुम्हारे आदमी बगड के लिए क्या है वाग वाकिल साब तुम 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 तीनों होगे तुम राजु भटनागर की शायर आदत जानते नहीं वो जिससे काम लेता है उसका इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए बत्ता साफ कर देता है बांदो इन तुनों को यहाँ जस्टिस सिन्हाँ येस पीकिंग आपका नाती हमारे कब्जे में है कौन हो तुम और क्या चाप्ते हो राजु भटनागर की रहाई वाट भागर तु नहीं हो गया हो तुम अगर कल कोट से राजु भटनागर को तुम ने रहा नहीं किया तो अपने नाती की लाज देख कर तुम और तुम्हारी बेटी जरूर बागल हो जाएंगे इंपॉसिबल नामुम्किन हम अपने फर्ज से ख़बदारी नहीं कर सकते इस नहीं का इंजाम तुम परदाश्ट नहीं कर पाओगे जस्टिस सिन्हा हलो हलो किसका फ़ून था डैडी ? वो मुन्ने के बदले राजू भटनागर की आदादी चाहता तो थोड़ दीजे राजू भटनागर को मुझे मेरा मुन्ना चाहए मैं तेरी मुझा की तरब को समठता हूं बीटी लेकिन कानून का गला घोटके का नाम का रिष्टा आपसे सिर्फ पैसे का है सिर्फ रोजी का है मुन्ना आपका खून है दादी बीठी ऐसे अलफास बोलके अपने बाप के फर्ज को गाली मत दो एक जज होने के नाते दुनिया के हर रिष्टे से बड़े मेरी ड्यूटी मेरा फर्ज है मोना चुप हो जाओ मैं तुझसे वादा करता हूं मोना इससे पहले कि तेरे डाडी को जुकने पर मजबूर होना पड़े मैं अपने मुन्ने को लेकर आऊंगा बता मेरा मॉंटी का है बता मेरा मॉंटी का है बता मेरा पच्चा का है बता मेरे मॉंटी को का चुपा के रखे हलो तुम्हारा पती राजू भटनागर को रिमान पर पुलिस वाकप में ले गया है अगर उसने उसे वहां हाथ भी लगाया तो याद रखना तुम्हारे बच्चे का हाशरबात पुरा होगा नहीं प्लीज प्लीज मेरे मुन्ने को कुछ मत करना भगवान के लिए उसे चोड़ दो अगर तुम अपने बच्चे को सही सलावत चाहती हो तो विकास से कहो कि राजू भटनागर को पुलिस भगवत भागने का मौका दे और अगर ऐसा नहीं नहीं हुआ तो एक बात हमेरे कान खुर के सुल लियो कि हम तोरा बच्चे का इतना टुकुला करदूंगा इतना टुकुला करदूंगा कि गिन्ते गिन्ते तोरी उम्मेर कर चाहिए पतर पतर बत कमीन बत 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 मेरा बेटा कि दे रहा बता क्या करें सर्थ ये शाला तो मर जाएगा मेरे बेटे का पता बताए बगएर मौत भी इसका पता नहीं काट सकती बत बत हलो मैं इंस्पेक्टर शांता आप टे बोल रही हू टीसेपी विकास वर्मा को फोन दो बहुत अरजन बात करनी है एक मिरट मेडा, होल्ड करा बता साहिर आपके लिए फोन है इंस्पेक्टर आपने लाइन पर है, बहुत अरजन बात करनी है अलो आपकी बेटे का पता चल गया है सर वो वर्सोवा की सिलवर क्रॉफ बिल्डिंग में देखा गया है हमने बिल्डिंग को चारो तरफ से गहल लिया है आप फॉरन चले आए तुम उधर ही रुको, मैं भी पहुचता हूँ इस सुवर के बच्चे का ख्याल रखना ये सर फॉरन वर्सोवा चलो आए मेडम आप यहाँ विकाजे तो नहीं है मैं जानती हूँ वो राजू बटन आकर कौनसी लोकर में बनने है यहाँ यहीं इसे लोक अप में वे थिलना नहीं यह क्या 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 हलना नहीं मैडम आप पिस्टॉल भरी हुई या गोली चल जाएगी गोली चलीगी नहीं बलके मैं चला दूगी मैडम आप गैर कानूनी हरकत कर रही है मैं कानून अच्छी तरह जानती हूँ राजू जल्दी आओ मैडम यह बहुत खतरनाक मुझली में इस ने आपके बटे को गिटनेप किया। अपै शूप मैं कहतो हूँ आप लोग रुग जाईं मही पे पास मात आना मैं कहतो हूँ छूप मैडम याज आप गलत कर रही है यह मैं कहता हूँ कि खोबड़ी ए खोपडी अरे यार कुछ ऐसा चक्कर चलाना है कि राजू के आने तक अपने को ब्योडा मिलता रहे अरे तेरी ये दारू की वज़ा से हमारा यहाल हुआ है वो कैसे तेरे ही कहने से खोपडी ने जेल में राजू बढणागर को लूटने का प्लान बनाया था वो ना होता तो राजू बढणागर से दोस्ती ना होती और ना ही हम बली चड़ते अरे तुझे भी तो इंपोर्टेट सिग्रेट और तंदूरी चिकन चाहिया था ना अबे यार ये बकवास करके क्या फाइदा है ये सोचो ना कि यहां से दिखले कैसे अरे यार सोचने का काम तेरा है अपन तो तेरी सोच पर आमल करते हैं इव ब्योडे मैं लुड़के तेरे पास आता हूँ तो अपने पैर से मेरी रसी खोलतू अरे अच्छा है यार एडे मेरे पैर खोल इसलिए तो कह पाऊं दारू कम पी देख नहीं गा, मेरे पाऊं भी बंदे हुए अब तो अगर घुवानी मदद करे तो फिर बचने का कोई चांस है नहीं तो कहे कम से ये लो, आ गई फसाद की जड़ देखा, मजाग उड़ा रहा है हमारा आओ कनया, लगता है तुम्हारे कारें डूबी है हमारी नया तुमको उठाया था ना, शायद उसी की सजा मिल रही है हमको क्या है अपने चलाला मज आज तो बुजा भी नहीं पाऊंगा मैं हालत देख रहा मेरी प्योड़े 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 पीछवड़े आग तो नहीं लगी है लग रही है अरे खुबड़ी, फेल नमत तेरी रसी जल रही है प्योड़े जलती, जलती, खुल आरे आराम से या खुबड़े खुल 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 गया खुल गया अधे, लिए मेरे राजा तू तो सस्मुल का करई यहां निकला यार वोपड़ी एक काम करते हैं इसको इसके घर पहले पहुंचा देते हैं पहली मर्दा तून्हें अकलमंदी की बात पही है मैं यही बोलने जा रहा है तू सब बोलने जा रहा है चल पकड़ इसको चल लो जल दी बागो बागो देखो हर काम समझारी से होना चाहिए इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं है वेलकाम राजुबाई वेलकाम आजादी मुबारक हो मैंने कहा था ना टागा कभी हारता नहीं इस तुरुप की मेम ने तो बाजी पलट दी नहीं भई मेरा इस देश से निकलने का इन्जाम किया कि नहीं मॉड आलेंड पे बूड आपका ही इंतजार कर रही है लेकिन अभी खबर आई है कि शहर में पुलिसे नाकबंदी शुरू कर दी है राजी फटनागर को पुलिस के साथ आंख विचोली खेलने में बहुत मदा आता है तु देखना डागा मैं क्या करता हूँ तुम लोग कुछ भी करो मुझे मेरा बच्चा चाहिए कहा है मेरा मुन्ना बोलो कहा है मेरा मुन्ना भई कमाले डागा कहा है मुन्ना मुन्ना लाके दो बच्चा कहा है बच्चा यहीं होगा बच्चा कहां गया अच्रों देखो तागा साब ऊपर तो कोई भी नहीं है और बच्चे के साथ साथ वो तीनों लोग भी गाइब है मैंने तो एन तीनों को रसी से बंधा दिया था अभी तक वो रसी नहीं बनी है वकिल साथ जो हमें बान सके और तुमने तो सुना होगा, बांदने वाले से बड़ा खोलने वाला होता है खोलने वाला नहीं, जलाने वाला और जब वो खुस्से में आया का न तो तुम बहिमानों की लंका को जला कर खाक कर देगा कहे ना क्या चाहते हो तुम अच्छु भाई हम लोगों का रिकार्ड है कि हम लोगों ने बहिमानी का काम भी हमेशा ही मांदारी से किया है हाँ हमने तो बच्चे को किड्नाप किया लेकिन तुम्हारी इस वकिल ने पैसे देने से इंकार कर दिया जूट बोलता है ये, बच्चा ये लोग नहीं, मेरे आदमी लेके आये थे अच्छा, तो जजज साब के घर भी तुम्हारा ही आदमी गए थे ना उसके घर पे आग भी तुम्ही नहीं लगाई और वो जो छोटा सा है उसके नखरे भी आप ही ने बरदाश की है शायद उसको बताओ उसने हमारे इसी बैंड बजाई है के बताओ? नहीं जानते है भी टाइम नहीं बखवास बंद करो और ये बताओ के बच्चा कहा है देखो राजु बाई आपन तो पब्लिक टेलेफोन है सिक्का डालो और बात कर लो तुम्हारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे ये मेरा वादा है बादा और आदा आपन नहीं पहिजानते है अपनका उसूल है ये साथ दे और उसी हाथ देले क्या बतारूरूरू ये रहे तुम्हारे पैसे हमारा बच्चा लेकिया तुम कही नहीं जाओगी तुम यही राओगी कैसा है तु बच्चा या लाओ, कमाँ, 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 कमाँ चल, अपने पाल तुम कुत्तों से बोल, हतियार फेग दे बोल, बोलता हूना, चलो भई कुत्तो, हतियार फेग दो यह रहिया आपकी आमानत, इसी तो हम आपी के पास ला रहे थे, लेकिन आपको देखा इसलिए रुप गए मना, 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 मेरा बच्चा खबरदार, खबरदार, कोई नहीं हिलेगा, चल उदर, चल उदर, चल कुत्तासाला, है अब बोलो के तुम गद्दारों के साथ क्या सलूक किया जाए मेरे पास वक्त बहुत कम है, परना मैं तुम लोगों को तडपा तडपा कर तडपा तडपा कर ऐसी मौत मारता के मौत भी शर्मा चाती अफसोस, अफसोस कि अब तुम्हारे साथ ये भी मरेगी पूछो क्यों, क्योंकि राजू भटनागर अपने पीछे कोई सबूत नहीं छोड़ता और रहा सवाल इस बच्चे का अरे ये बच्चा तो, ये बच्चा तो मेरी जान है, जान क्योंकि ये मुझे पुलिस से बचाकर अपनी बोर्ट तक पहुँचाएगा अलुष के बाद मैं इसके छोटे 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 तुकले कलके मशनियों को खिला तूंगा नहीं क्यों क्यों आप मुझे मर्चा लेको, मर्चा आप आप इरेक आप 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 हम्का बेके कहां जाती है चमिया हुआ ओओ हुआ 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 तोफ और बढिए तोफो इफ दो खिड़ा जोड़ा तर फिसा टूउपलाइ तेरка वारा है आँ तेर लुवडर तेर शीजड़ानी का वारा प्रीजम्छस एन प्रणित वार फिर दोड़ा प्रीजम्छर में फिर्ड़ा टोड़ा है आप आप रड़ जाशी है और्मारू! Coming! ते यापच्चम! पांगेट देखूं तो अरे शाला कुछ भी नहीं अंदर या ये क्या कर रहा है पर्स चुरा रहा है पईसा तो मिलने वाला ने दाना पानी को कुछ तो चाहिए पर इतना बड़ा पर्स खाली पांच रुपया इसमें या अरे यार मारते भी हो और पर्स में चिणाते हो तुम लोगों शरम नहीं आती अरे शरम तो तुझे आनी चाहिए पर्स में फिर्फ पांच रुपय रखता है साला मार साले को इस बच्चा हम कर देदर आनी वरना हम तुका गोड़ी मार डेप नहीं वे बच्चा नहीं दोंगी हमको गोल नहीं मारी है हमको धर्वान का भागतू जहां बदान बली चल जाएगी चल जाएगी चल जाएगी बाई अरे इधर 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 किस चाहता है अरे हम hero party के, villain party उधर है उधर है कोई भाचकर ना जाए है अरे हम ये मार दिया अरे मुझे मार रहो बच्चे का अरे भच्चा ठोड़ दो बज़े किदर, चोड़ा। नहीं, छोड़ दो, छोड़ दे मेरे मुन्दे का। पकड़ो सबको, कोई भी भागने न पाए। विकास, विकास राचु भटना कर हमारे मुन्दे को लेके भाग गया। अब रावनी मॉनेका, मैं मॉन्टी को साइस सलामत लेकर आऊँगा। मेरा बच्चा मुझे दे दे। अहां, नहीं। मेरा बच्चा मुझे वापिस कर दे। और मैं कहता हूँ कि नहीं दूगा। रुक जा, वरना तुझे जान से मार दूगा। अरे तु मेरी जान तब तक नहीं ले सकता, जब तक तेरी जान मेरे पास है। और अगर हिम्मत है, तो चला कुझे। चला। बच्वाँ! पापा! पापा! कि अव सहुआंग word किर्ण आपट्र किर्ण big किर्ण ज्रिप प्रेख किर्ण कि बाय उने युर कि तरगए औे टू Know कि युर्ण युमाराद से विर्ण युचित कि यी सरी कि एयुआ युषन कि ऱाई बहुतन कि युखतन कानून को अपने हाथ में मत लीजे, सर प्लीज, लेकर चलो से, उटाओ, चलो रेकर जाओ, नहीं सर, प्लीज आंटी, मेरा बच्चा राजू फट नागर क्या देखता है, क्या देखता है, वो तो विका साम ने तुझे जिन्दा छोड़ दिया, हम होते न हम, तो राजू के भट को भुट्टे की तरह भुनते, और नागर को नागरा बनाकर पैर में पहना देते विकास साब, हम सबको माफ कर दीजिए हम लोग कारण आपको बच्चा लफड़े में आ गया साब इसलिए हम बहुत शर्मिन दा है सच पूछो तो भगवान ने आप तीनों को हमारे बच्ची की रक्षा के लिए भेजा था अगर इनकी जगा राजू की गुंडे मॉंटी को उठाले जाते तो ना जाने हमारे बच्ची की क्या हालत होती मैं कानून से गुजारिश करूँगा कि आप लोगों की सजा में रियायत परती जाए सजा तो हम लोग की घिजा है यहां जैसे पेट को खाने की ज़रूरत पड़ती है वैसे हमें दो-तिन मेने के बाद सजा की ज़रूरत पड़ती है लेकिन इस बार सजा काटने के बाद जब हम बाहर निकलेंगे ना हम मॉंटी बाबा की सौगन खाकर कहते हैं कोई बुरा काम नहीं करेंगे अरे वाँ येडे तुने तो पेडा काने वाली बात की ये सब मौंटी बाबा के साथ और बजरंग बली के भक्त के चमतकार का कमाल है नमस्योश्कार अबे अब क्या हुआ क्यो है रोता हुआ हम तुझे जान गए तो है पहुचा हुआ अबे अब क्या हुआ क्यो है रोता हुआ हम तुझे जान गए तो है पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हाँ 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 सरदर्द है सारा अपने बज़े बारा हमने तो ये माना के तुझे बाप हमारा बाप हमारा अबे अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ काहे तु शोर करे रे बचुए काहे तु शोर करे रे बचुए काहे तु शोर करे रे बचुए काहे तु बोर करे